सो अलो फ्रेंड्स एक बाव फिर से स्वागत है आपका आपके अपनी यूटूब चैनल फिल्मी फॉराइवर पर अब दोस्तो बड़े मिया छोटे मिया मूवी का डे 5 का यानि की मंडे का 15 अप्रेल के दिन का बॉक्स ओफिस कलेक्शन की फश्ट रिपोर्ट निकल कर सामने आ चुकी है और इस रिपोर्ट को देखकर लगता है कि अक्षय कुमार और टाइगर शौफ की मूवी जिसे अली अब्बास जफर ने डिरेक्ट किया है ये मूवी हमें कहीं न कहीं अल्टरा डिजाश्टर होते हुए नजर आ रही है क्योंकि इस मूवी का बजट बहुत ही में कितना होता हुए नजर आ रहा है सबसे अगर हम मंडे की एडवांस बुकिंग की बात करें तो 1.2 करोड एक डिसमलब 2 करोड की मैदान मूवी ने एडवांस बुकिंग की है जहां इसका इंडिया से नेट कलेक्शन मात्र 5 करोड के अंदर निकल कर आ रहा है बड़े मिय छोटे मिया मूवी आज मंडे को अल्मोश्ट 4 करोड तक का कलेक्शन करेगी इसका ग्रॉफ कलेक्शन अल्मोश्ट 5 से 6 करोड के मिड में होगा ओवरजी कलेक्शन 2 करोड का करते हुए यह हमें दिखाई दे रही है और यह वल्डवाइड बॉक्स ऑफफिस कलेक्शन है व पहले पांच दिन में इसका इंडिया से जो नेट कलेक्शन है वो 48 करोड 48 करोड का हो चुका है इसका ग्रॉस कलेक्शन 60 करोड 60 करोड 60 करोड का हो चुका है ओवर्सीस कलेक्शन 27 करोड 27 करोड का हो चुका है और वर्ड वाइड कलेक्शन 87 करोड 87 करोड को क्रोस कर चुका है लेकिन दोस्तों अगर हम BMCM मूवी के बजट की बात करें तो 250 करोड 200 करोड इस मूवी का बजट है और अभी तक सिर्फ और सिर्फ मूवी में 87 करोड की कलेक देड़ सो से दो सो करोड के मिड में करेगी और अपना बजट भी रिकवर नहीं कर पाएगी और ये एक फ्लॉप या डिजाश्टर मूवी साबित हो सकती है अब आप बताईए आपको क्या लगता है क्या बड़े मिय छोटे मिय को एक हिट मूवी होना चाहिए था या इसे एक डिजाश्टर का ही टैग मिलना चाहिए आपको जो भी लगता है हमें कमेंट में ज़रूर बताईए साथ ही मूवी से जोड़ी हर चोटी बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करके रखिए आपके अपनी यूटूब चैनल सिल्मी फॉर एवर को